शिक्षार्थियों नमस्कार। अब हम सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम क्या है और इसकी क्या उपादेयता है, इसको जानने और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यह समझने की कोशिश करते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान आखिर है क्या। तो सर्व शिक्षा अभियान को सभी के लिए शिक्षा अभियान के नाम से भी जाना जाता है। सर्व शिक्षा अभियान के लिए कहा जाता है कि प्रत्येक व्यक्ति एक को पढ़ाए। यह भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे एक अनुकरणीय कार्यक्रम के रूप में 2000-2001 में प्रारंभ किया गया एक महत्वपूर्ण अभियान है। प्रारंभ में यह योजना वर्ष 2010 तक 6 से 14 वर्ष के आयु समूहों के सभी बच्चों को उपयोगी तथा सार्थक प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने के लिए बनाई गई थी। अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान का संप्रत्यय क्यों और कैसे आया। मैं अपनी बात प्रारंभ करता हूँ गांधी जी के इन शब्दों के साथ कि निरक्षरता हमारे लिए पाप और शर्मनाक है, इसका विनाश किया जाना चाहिए। और यह सत्य भी है कि शिक्षा एक ऐसा साधन है जो राष्ट्र की सामाजिक और आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए एक जीवंत भूमिका निभा सकती है। शिक्षा नागरिकों में विश्लेषण क्षमता का विकास करने के साथ-साथ उनका सशक्तिकरण भी करती है। इससे शिक्षा को प्राप्त करने वाले अथवा शिक्षा को ग्रहण करने वाले के आत्मविश्वास का स्तर बेहतर बनता है और उनके सामर्थ्य एवं दक्षता में वृद्धि होती है। हमारे देश में समय-समय पर बनने वाली सरकारों ने शिक्षा के विकास के लिए अनेक योजनाओं जैसे कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना के अंतर्गत बालिका विद्यालय खोलना, मध्याह्न भोजन की योजना के तहत सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले बालकों के लिए दोपहर के भोजन की व्यवस्था करना और प्रारंभिक स्तर की बालिकाओं की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम तैयार करना आदि की स्थायी और अस्थायी तौर पर व्यवस्था की है। इन्हीं योजनाओं में से एक है सर्व शिक्षा अभियान। सर्व शिक्षा अभियान जो है वो शिक्षा में केवल पाठ्य पुस्तकों से ही सीखना शामिल नहीं है, बल्कि इसमें मूल्यों, कौशलों तथा क्षमताओं में भी वृद्धि की बराबर भागीदारी है। इससे व्यक्ति को अपने व्यवसाय और प्रगतिशील मूल्यों के साथ-साथ एक नए समाज के निर्माण में उपयोगी भूमिका निभाने में सहायता मिलती है। इसलिए शिक्षा व्यक्तिगत स्तर एवं संपूर्ण समाज में बदलाव लाने के लिए स्वतः सिद्ध रामबाण कही जा सकती है और यह सब हासिल होगा सिर्फ और सिर्फ प्रारंभिक शिक्षा के ठीक तरीके से विकास करने से। ऐसे में प्रारंभिक शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए सर्व शिक्षा अभियान ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। शिक्षा के अधिकार को भारतीय संविधान में मूल अधिकार के रूप में रखा गया है, जिसमें यह कहा गया है कि राज्य द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा इस प्रकार से प्रदान की जाएगी, इसे कानून द्वारा निर्धारित किया जाए। अतः सर्व शिक्षा अभियान में प्रारंभिक या प्राथमिक शिक्षा को ध्यान में रखते हुए ही उद्देश्यों का निर्धारण किया गया है। सर्व शिक्षा अभियान को प्रारंभ करने के पीछे का उद्देश्य क्या है, अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करते हैं। सर्व शिक्षा अभियान का लक्ष्य विद्यालयों के प्रबंधन में समुदाय एवं समाज की सक्रिय भागीदारी के माध्यम से।
सामाजिक, क्षेत्रीय और लिंग संबंधी भेदभावों अथवा अंतरालों को समाप्त करने के साथ ही प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण को प्राप्त करना है। यदि हम सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्यों की बात करें तो पाते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान एक मिशन के रूप में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने का एक महत्वपूर्ण प्रयास है और इसके उद्देश्य हैं जिसकी अब हम चर्चा करेंगे। इस कार्यक्रम के अंतर्गत ऐसे गांवों में जहां अभी स्कूली सुविधा नहीं है, वहां नए विद्यालय खोलना और विद्यमान स्कूलों में अतिरिक्त क्लासरूम, अध्ययन कक्ष, शौचालय, पीने का पानी, मरम्मत निधि, विद्यालय सुधार निधि प्रदान कर उसे सशक्त बनाया जाना है। वर्तमान में संचालित ऐसे विद्यालय जहां शिक्षकों की संख्या अपर्याप्त है, वहां अतिरिक्त शिक्षकों की व्यवस्था करना। हम सब जानते हैं ठीक तरीके से कि हमारे देश में जो प्राथमिक विद्यालय हैं वहाँ शिक्षकों की पर्याप्त संख्या नहीं है, शिक्षकों की संख्या कम है। तो सर्व शिक्षा अभियान उस, इस उद्देश्य को भी पूरा करने का प्रयास करता है कि वह जहाँ कम अध्यापक हैं और विद्यार्थी ज़्यादा हैं, वहाँ पर्याप्त शिक्षकों की व्यवस्था की जाए। वर्तमान में कार्यरत शिक्षकों को गहन प्रशिक्षण प्रदान कर शिक्षण प्रवीणता सामग्री के विकास के लिए निधि प्रदान करना व टोला या प्रखंड या जिला स्तर पर अकादमिक सहायता संरचना को मजबूत किया जाना भी एक प्रमुख उद्देश्य है। सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य अलग से उद्देश्य एक यह भी है कि यह बालिका शिक्षा को प्रोत्साहित करे और देश में व्याप्त जो डिजिटल दूरी है, जो डिजिटल गैप है, उसको पाटने का, उसको समाप्त करने के लिए कंप्यूटर शिक्षा प्रदान करने पर भी बल दे, कंप्यूटर शिक्षा प्रदान करने पर भी जोर दे। सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए बहुत छोटे-छोटे लक्ष्यों का भी निर्धारण किया गया था। अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए किन छोटे-छोटे लक्ष्यों का निर्धारण किया गया है और इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित किए गए थे और उन लक्ष्यों को, उन लक्ष्यों का उद्देश्य क्या था, वह लक्ष्य किस प्रकार के थे, इसको जानने और समझने की कोशिश करेंगे। विद्यालय शिक्षा गारंटी केंद्रों, वैकल्पिक विद्यालयों या विद्यालयों में वापसी अभियान द्वारा वर्ष 2003 तक सभी बच्चों को पुनः शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना इसका एक प्रमुख लक्ष्य था। दूसरा प्रमुख लक्ष्य जो था वह यह था कि वर्ष 2007 तक पाँच वर्ष की आयु वाले समस्त बालकों की प्राथमिक शिक्षा को पूर्ण कराने के लक्ष्य को हासिल करना भी इसका एक प्रमुख उद्देश्य रहा है। वर्ष 2010 तक आठ वर्ष की आयु वाले समस्त बालकों की प्राथमिक शिक्षा को पूर्ण कराने के लक्ष्य को हासिल करना भी इसका एक उद्देश्य रहा है। जीवन के लिए उपयोगी शिक्षा पर बल देते हुए प्रारंभिक शिक्षा की संतोषजनक गुणवत्ता पर ध्यान केंद्रित करना भी इसका एक प्रमुख उद्देश्य रहा है। वर्ष 2007 तक प्रथम चरण और 2010 तक प्रारंभिक शिक्षा में लिंग एवं सामाजिक संबंधी अंतरालों को पाटना भी इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा है। वर्ष 2010 तक सार्वत्रिक प्रतिधारण, जिसे यूनिवर्सल रिटेंशन कहा जाता है, उस लक्ष्य को हासिल करना भी इसका एक प्रमुख उद्देश्य रहा है। इन लक्ष्यों की पूर्ति के लिए पूर्व में चल रही योजनाओं को सर्व शिक्षा अभियान के घटकों में शामिल किया गया है। ये जो हैं वो सब एसएसए के कंपोनेंट्स में ठीक तरीके से शामिल भी किए गए हैं। अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि सर्व शिक्षा अभियान के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं और एक-एक करके उन कंपोनेंट्स को जानने, समझने और ठीक तरीके से उसकी क्रिटिकल एनालिसिस करने की, उसका आलोचनात्मक मूल्यांकन करने का प्रयास करेंगे। सर्व शिक्षा अभियान के घटक जो हैं, जो कि पूर्व में संचालित योजनाएँ ही थीं, वो एक एक करके हम लेंगे। तो पहली योजना को हम लेते हैं शिक्षा गारंटी योजना, जिसे एजुकेशन गारंटी स्कीम भी कहते हैं। निरौपचारिक शिक्षा को 1 अप्रैल 2001 से शिक्षा गारंटी योजना और वैकल्पिक एवं अभिनव शिक्षा, जिसे कि अंग्रेजी में education guarantee scheme and alternative and innovative education E G S A I E के रूप में परिवर्तित कर सर्व शिक्षा अभियान से जोड़ दिया गया। इसके अंतर्गत किसी भी क्षेत्र में न्यूनतम 10 बालकों के उपलब्ध होने पर प्राथमिक विद्यालय प्रारंभ किया जाने का प्रावधान है। कई से डिफ़िकल्ट एरियाज़ हैं, जैसे ट्राइबल जोन्स हैं, जहाँ की जंगल हैं, वहाँ घनी आबादी नहीं होती है, एक छोटे-छोटे गांव की तरह वहाँ बसावट होती है और उन बसावट में बच्चे जो हैं उनके विद्यालय उनसे बहुत दूर होते हैं। तो ऐसे विद्यार्थी भी ठीक तरीके से पढ़ाई लिखाई कर सकें और उनकी पढ़ाई लिखाई में कोई बाधा उत्पन्न न हो, इसके लिए शिक्षा गारंटी योजना की शुरुआत की गई थी। यदि 10 बच्चे भी हैं तो एक प्राथमिक विद्यालय प्रारंभ कर दिया जाए, ऐसा निर्देश सरकार का, सरकार ने दिया था। अगली जो प्रमुख योजना है वो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना है। विद्यालयों में अध्यापन सामग्री की पूर्ति से संबंधित इस योजना को वर्ष 2003 में सर्व शिक्षा अभियान का घटक बनाया गया। और यह योजना जो है वो जो मिनिमम फैसिलिटी है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए, उसको कैटर करने के लिए, उसकी आवश्यकता को पूरा करने के लिए वो यह योजना शुरू की गई थी। जैसे कि चौक, डस्टर, ब्लैक बोर्ड और जो मिनिमम बैठने, फर्नीचर वगैरह की व्यवस्था करने की जो बात थी वह इस योजना में थी। तो सन 2003 में black board, operation black board को भी एसएसए में जोड़ दिया गया। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम, डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम भी इसका एक महत्वपूर्ण घटक है।
शैक्षिक रूप से पिछड़े जिलों के लिए चलाए गए इस कार्यक्रम को वर्ष 2009 में सर्व शिक्षा अभियान में शामिल किया गया। सर्व शिक्षा अभियान के प्रमुख केंद्रित क्षेत्र या फोकस एरियाज को भी जानना और समझना जरूरी है और एक एक करके हम जो चौदह महत्वपूर्ण फोकस एरियाज हैं उनकी चर्चा करेंगे। सर्व शिक्षा अभियान के केंद्रित क्षेत्र जो हैं उसमें पहला क्षेत्र है वैकल्पिक स्कूली व्यवस्था करना, दूसरा है विशेष जरूरतमंद बालकों की शिक्षा संबंधी व्यवस्थाओं की पूर्ति करना, तीसरा है सामुदायिक एकजुटता या संगठन के प्रयास करना, चौथा है बालिका शिक्षा को बढ़ावा देना, पांचवा है प्रारंभिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना, छठा है संस्थागत सुधार करना, सातवां है सतत वित्त पोषण, प्रारंभिक शिक्षा कार्यक्रम का वित्त पोषण सतत जारी रखना, आठवां है सामुदायिक स्वामित्व, महिला समूह, ग्राम शिक्षा समिति के सदस्यों और पंचायती राज संस्थाओं के सदस्यों को शामिल करके सामुदायिक स्वामित्व को बढ़ावा देना है। नौवां है संस्थागत क्षमता निर्माण, दसवां है शैक्षिक प्रशासन की प्रमुख धारा में सुधार, ग्यारहवां है पूर्ण पारदर्शिता युक्त सामुदायिक निरीक्षण, बारहवां है समुदाय के प्रति जवाबदेही, तेरहवां है बालिकाओं की शिक्षा, चौदहवां है विशेष समूह पर ध्यान। विशेष समूहों से तात्पर्य जो है वह है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यकों, वंचित वर्गों के बच्चों और विकलांग बच्चों की शैक्षिक सहभागिता पर विशेष ध्यान देना। सर्व शिक्षा अभियान में शिक्षा के कौन से ऐसे अभिकरण हैं या कौन सी ऐसी एजेंसीज हैं जिनकी की जिनकी भूमिका को सर्वोपरि रखा गया है, यह जानना भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विद्यालय, जिसे कि हम N U E P A न्योपा कहते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा शिक्षा परिषद जिसे कि एन सी टी ई कहते हैं, राज्य शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद जिसे S C E R T कहते हैं, शिक्षा प्रबंधन और प्रशिक्षण के राज्य संस्थान जिसे एस आई ई मैट जिसे सी मैट भी कहते हैं, जैसे राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरीय संस्थाओं के लिए क्षमता निर्माण की महत्वपूर्ण भूमिका तय की गई। ये ऐसी एजेंसीज थीं जिनकी की सर्व शिक्षा अभियान को सफल बनाने के लिए इनकी भूमिका को महत्वपूर्ण माना गया, इम्पोर्टेंट आंका गया और इनको जिम्मेदारी दी गई कि सर्व शिक्षा अभियान को वो ठीक तरीके से लागू करें एवं सफल बनाएं। सर्व शिक्षा अभियान का फोकस संस्थागत सुधार के लिए कई विकल्पों पर था और सर्व शिक्षा अभियान में प्राथमिक शिक्षा के प्रसार एवं सुधार के लिए मौजूदा शैक्षिक पद्धति का वस्तुपरक मूल्यांकन करना, जिसमें शैक्षिक प्रशासन, स्कूलों में उपलब्ध स्तर, वित्तीय मामले, विकेंद्रीकरण तथा सामुदायिक स्वामित्व, राज्य शिक्षा अधिनियम की समीक्षा, शिक्षकों को नियुक्ति तथा शिक्षकों की तैनाती को तर्क संगत बनाना, मॉनिटरिंग तथा मूल्यांकन, बालिकाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा सुविधा विहीन वर्गों के लिए शिक्षा, निजी विद्यालयों तथा प्रारंभिक बाल्यावस्था संरक्षण एवं शिक्षा ईसीसीई संबंधी मामलों की देखरेख के विकल्पों पर प्राथमिक अनिवार्यता एवं समय पर उचित वित्तीय प्रबंधन के साथ फोकस किया गया है। सर्व शिक्षा अभियान के लिए वित्त का प्रबंध भी अति महत्वपूर्ण है और यह जानना जरूरी है कि सर्व शिक्षा अभियान के लिए पैसे की व्यवस्था किस प्रकार से की जा रही है। सर्व शिक्षा अभियान केंद्र एवं राज्यों की साझेदारी से संचालित अभियान है। सर्व शिक्षा अभियान के लिए नौवीं पंचवर्षीय योजना, जैसे कि जो कि 1997 2002 के दौरान पचासी प्रतिशत खर्च केंद्र सरकार द्वारा एवं शेष 15 प्रतिशत खर्च राज्य सरकार द्वारा वहन किया गया। दसवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 2002 से 2007 तक था, में इस सर्व शिक्षा अभियान के लिए कुल खर्च का पचहत्तर प्रतिशत केंद्र सरकार के द्वारा और शेष पच्चीस प्रतिशत राज्य सरकार के द्वारा वहन किया गया था। और उसके बाद वर्ष 2008 से समस्त पंचवर्षीय योजनाओं में यह भागीदारी कुल खर्च में आधी आधी बांट दी गई है, अर्थात 50 प्रतिशत खर्च केंद्र सरकार वहन करेगी और शेष 50 प्रतिशत खर्च राज्य सरकार के हिस्से में आएगा। व्यवस्थित प्रबंधन के कारण सर्व शिक्षा अभियान अपनी उपलब्धियों को हासिल कर पाया है। अब हम यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि यह जो कि व्यवस्थित प्रबंधन से जिन उपलब्धियों को हासिल कर पाया है वह उपलब्धियाँ आखिर हैं कौन-कौन सी। तो हम यहाँ पे पांच महत्वपूर्ण उपलब्धियों की चर्चा करेंगे। पहली महत्वपूर्ण उपलब्धि जो है, और ये उपलब्धियां जो हैं वो वर्ल्ड बैंक से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर ही निर्धारित की गई हैं। तो ये पांच जो उपलब्धियां हैं वह हैं कि काफ़ी हद तक विद्यालयों में प्रतिधारण के लक्ष्य को हासिल करने में सफलता हुई है, रिटेंशन जो है वो बढ़ा है। दूसरा वह यह है कि 12 से 14 वर्ष के आयु वर्ग में प्राथमिक शिक्षा पूरी करने वाले बच्चों की संख्या सहस्राब्दी के प्रारंभ में लगभग उनसठ प्रतिशत थी, जो आज बढ़कर इक्यासी प्रतिशत से अधिक हो गई है। नए विद्यालयों की स्थापना, विद्यालयों में पीने के पानी की व्यवस्था, शौचालय, बैठने के लिए कक्षाओं का निर्माण आदि कारणों से शिक्षा तक सबकी पहुंच बढ़ी है। विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों की पहचान कर विभिन्न कार्यक्रमों के जरिए उन्हें भी शामिल किया जा रहा है, जैसे आवासीय केंद्र, घर पर शिक्षा, आवासीय केंद्र को इंग्लिश में रेजिडेंशियल सेंटर और घर पर शिक्षा को हम लोग होम बेस्ड एजुकेशन कहते हैं। अब कक्षा में अध्यापक पर केंद्रीय पढ़ाई का स्थान सक्रिय कक्षा कक्ष, जैसे कि एक्टिव क्लासरूम कहते हैं, द्वारा लिया जा रहा है, जिसमें रटाई के स्थान पर विद्यार्थियों को पढ़ाई की प्रक्रिया में भाग लेने और ज्ञान संचयन तथा स्वयं करके सीखने पर आधारित शिक्षा के अधिकतम अवसर मिल पा रहे हैं। और प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण, जिसे कि यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन कहते हैं, की ओर अग्रसर हैं। धन्यवाद।